पागिल अंधे हो गयो देखके नहीं चल सकते सारा दूद गिरा दिया मुशी मलेक साब गलती हो गई ये क्या करेते गलती इनसान से होती है बेटा ख्यार रखा करो ठीक है मलेक साब नदीम काम कैसा जा रहा है ठीक जा रहा है सरदार साब फसल का क्या हाल है जी अलहांदलिला बहुत अच्छी फसल है मलेक साब मुझे कुछ पैसे चाहिए थे एक हफ़ता हो गया पैसे लेके गाँ फिर तन्खाले ने आ गए हो मुशी नीजे बेटो हाँ श्वे बेटा आपको कितने पैसे चाहिए जी मलेक साब दस हजार चाहिए थे ये लो दस हजार ठीक है मलेक साब मुशी घोड़े पेजीन डालो मैंने मुझफर कर जाना है पेशी पार मैं एक महिने तक आ जाँँगा ठीक है सरदार साब ये दूद मुझे दो मैं मलेक साब के घर खुद दे दूँगा जाओ बेटा पानी की बाल्टी लेके आओ ये लो बाबा अरे यार ये मुझे मालेक के साथ घर दारी कर रहा है खालस दूद अपने घर लेकर जा रहा है और पानी वाला दूद मलेक साब के घर बेज रहा है बेटा ये खालस दूद अपने घर ले जो पानी वाल्टी मैं मालेक के घर बेजता हूँ नदीम भई मुन्शी मलक साब के साथ अच्छा नहीं कर रहे एक महीना हो गया है मलक साब अपनी पेशी पर गए है और मुन्शी साब पीछे से नुकसान कर रहे हैं आप ठीक कह रहे हो दिमें जी जी मुन्शी साब तुम जाओ काम करो मैं खाट डालता हूँ हाल मुन्शी हाँ हाँ पांच हजार दो और गट उठो अरे यार मुन्शी साब तो खाट बेज रहा है मलक साब मुन्शी आपके साथ गरदारी कर रहा है ये तुम क्या बोर रहे हो मलक साब मुन्शी साब खालस दूद अपने घर ले जाता था और पानी वाला दोद़ा आपके घर पहुंचाता था जी चोधरी साब शोवे बिल्कुल ठीक है रहा है चोधरी साब चोधरी साब घजब हो गया क्या होगए क्यों चिला रहे हो मलक साब मेरी चोरी हो गई मेरे घर का सारा समान चोर ले गए गर में कूछ नहीं बचा मुन्शी सबर रखो चोधरी साब मुझे लगता है मेरी गलतियां की सजा मिल रही है ये आप क्या बोर रहे हो चोधरी साब मैं आपकी खादें बेचता था चोरियां करता था मुझे माफ कर दो अच्छा ये लोग साच कह रहे थे जी जी मलक साब मलक साब मुझे माफ कर दे मुन्शी चोरी करना गुना है मुन्शी सबर रखो आपको अपने गलति का असास होगे ये ही काफी है उटो गले लगो वैसे शुए बई चोधरी साब ने अच्छा फासला किया है नदीम बई आप ठीक कह रहे हो